hello doston, आज के इस वीडियो में हम संरचनात्मक और क्रियात्मक उपागम की बात करेंगे। ये एक ही उपागम है, संरचनात्मक और क्रियात्मक। तो देखिए, तुलनात्मक राजनीति के अगर हम बात करें अलग-अलग उपागमों की, तो तुलनात्मक राजनीति में एक उपागम है संरचनात्मक क्रियात्मक उपागम, जिसे कई बार आप देखेंगे कि क्रियात्मक के साथ ही प्रकार्यात्मक भी कह दिया जाता है। तो यहाँ कन्फ्यूज़न नहीं होनी चाहिए आपको कि इसे नॉर्मली संरचनात्मक क्रियात्मक उपागम कहा जाता है हिंदी में, लेकिन कहीं-कहीं पर इसे हिंदी में संरचनात्मक और प्रकार्यात्मक उपागम भी कह दिया जाता है। उपागम की मैं बात करूं तो उपागम का मतलब सिंपल सा एक तरीका, तो अलग-अलग तरीके हैं, अलग-अलग उपागम हैं। आज हम इसकी बात करेंगे। तो आगे बढ़ते हैं, सारी चीज़ें पॉइंट वाइज अच्छे से समझी जाएगी, बस आप वीडियो को पूरा देखना। संरचनात्मक क्रियात्मक उपागम वस्तुतः प्रणाली उपागम का ही विकसित रूप है। तुलनात्मक राजनीति में संरचनात्मक क्रियात्मक उपागम के प्रयोग की प्रेरणा रेडक्लिफ, ब्राउन और बी मैलिनोस्की मानव वैज्ञानिकों की कृतियों से आई है। देखिए दोस्तों, अगर हम बात करें इस उपागम की, तो ये उपागम प्रणाली उपागम का ही विकसित रूप है। जैसा कि अभी आपने कुछ देर पहले ही एक वीडियो में मैंने आपको प्रणाली उपागम पढ़ाया था, तो प्रणाली उपागम का ही विकसित रूप, प्रणा-, प्रणाली उपागम में जो कमियां थी उसको ठीक ठाक कर कर एक नया जो उपागम प्रस्तुत किया गया वो यही है, संरचनात्मक क्रियात्मक उपागम। प्रणाली उपागम अगर आपको थोड़ा रिमाइंड कराऊं तो प्र-, प्रणाली उपागम में यही था कि इनपुट के तौर पर, आगत के तौर पर मांग प्रस्तुत की जाती थी, फिर एक प्रोसेस चलता था राजनीतिक व्यवस्था के तहत, और उस मांग को पूरा करने के लिए आउटपुट के तहत पॉलिसीज़ या लोक नीति या जो भी नीतियां हैं वो बनाई जाती थीं और फिर उसका फीडबैक भी लिया जाता था। तो ये प्रणाली उपागम था। अब इसी का विकसित रूप है संरचनात्मक क्रियात्मक उपागम। परंतु यहाँ पे देखिए दोस्तों, यहाँ परंतु सभ्य समाज के अध्ययन के लिए ऐसा सैद्धांतिक ढांचा तैयार करने का श्रेय प्रसिद्ध समाज वैज्ञानिक टैलकट पार्सन्स को है। उसके बाद ग्रे गैब्रियल आलमंड ने राजनीति विश्लेषण के लिए इस उपागम का उपयुक्त सैद्धांतिक ढांचा विकसित किया। अब यहाँ पे बात को समझिए। देखिए, तुलनात्मक राजनीति में अगर हम बात करें संरचनात्मक क्रियात्मक उपागम की, तो स्टार्टिंग में हमें जो मानव वैज्ञानिक थे, दो प्रमुख मानव वैज्ञानिक थे जिनका नाम है रेडक्लिफ ब्राउन और बी मैलिनोस्की, तो इन्होंने प्रमुख भूमिका निभाई थी। देखिए, ये मानव वैज्ञानिक थे, इन्होंने क्या किया, आदिवासियों से सम, जो आदिवासी जिस तरह से रहते हैं, जो आदिवासियों का समाज है, उसके ऊपर इन्होंने संरचनात्मक क्रियात्मक उपागम का प्रयोग किया और कई सारी बातें इन्होंने प्रस्तुत की। तो इस तरह शुरू अगर हम देखें तो जो प्रयोग है इस उपागम का, इसको किसने बढ़ावा दिया, इसको बढ़ावा दिया रेडक्लिफ ब्राउन और बी मैलिनोस्की ने। लेकिन हाँ, इन्होंने आदिवासी समाज के ऊपर ये सारी बातें कही थी, इस उपागम का प्रयोग कर कर जो भी बातें की थी की थी वो आदिवासी समाज के ऊपर इन्होंने किया था। लेकिन सभ्य समाज में, जो हमारा आज का समाज है, ये जो सभ्य समाज है, आदिवासी समाज को हटाकर ये जो हमारा समाज है, इस समाज में इसको, ये जो उपागम है संरचनात्मक क्रियात्मक उपागम, इसका प्रयोग टैलकट पार्सन्स ने किया।
टैलकट पार्सन्स कौन थे? समाज वैज्ञानिक थे, सोशियोलॉजिस्ट थे ये, ठीक है। इन्होंने सभ्य समाज में इसको रखा था। और राजनीति के क्षेत्र में, राजनीति के क्षेत्र में किन्होंने इसे सामने रखा इस उपागम को? तो राजनीति के क्षेत्र में गैब्रियल आलमंड ने और पावे पॉवेल भी कहा जाता है, तो इन दोनों ने राजनीति में इस उपागम को प्रस्तुत किया। यहाँ बात को समझिए, सिंपल सा ही, यहाँ पे समझना नहीं है, बस देखना है थोड़ा सा। देखिए, इस उपागम का जो शुरुआती प्रयोग है वो किया गया रेडक्लिफ ब्राउन और बी मेलिनोस्की के द्वारा, जो कि मानव वैज्ञानिक थे। और सभ्य समाज यानी कि आज के समाज में जो समाज वैज्ञानिक थे टैलकट पार्सन्स, इन्होंने इसको प्रस्तुत किया, इस उपागम के प्रयोग को बढ़ावा दिया। और राजनीति के क्षेत्र में इस उपागम के प्रयोग को बढ़ावा किसने दिया? तो गैब्रियल ऑलमंड इसमें प्रमुख थे और पावेल का नाम भी इसमें शामिल है। तो यहाँ तक चीज़ें बिल्कुल सिंपल हैं, आपको समझ में आ गया। ऑलमंड ने ईस्टन के आगत निर्गत विश्लेषण को अधूरा मानते हुए 1960 में the political of the politics of the developing areas के अंतर्गत यह तर्क दिया कि ये आगत और निर्गत तत्व केवल राजनीतिक प्रणाली के कृत्य यानी कि फंक्शंस हैं। ऑलमंड ने न केवल इन कृत्यों का विस्तृत वर्गीकरण प्रस्तुत किया, बल्कि ऐसे प्रत्येक कृत्य या कार्य के लिए उपयुक्त संरचनाओं की भी पहचान की। इस तरह ऑलमंड ने राजनीति विश्लेषण के क्षेत्र में संरचनात्मक क्रियात्मक विश्लेषण की नींव रखी। ऑलमंड ने चार प्रकार के आगत कृत्यों और तीन प्रकार के निर्गत कृत्यों तथा इनके साथ ही कुछ जुड़ी इनके साथ जुड़ी संरचनाओं का पता लगाया। अब बात को समझिए, देखिए सारी कहानी यहाँ पर शुरू होती है जो प्रणाली उपागम है उससे। प्रणाली उपागम के अंतर्गत जो डेविड ईस्टन थे उन्होंने प्रमुख भूमिका निभाते हुए प्रणाली उपागम को प्रस्तुत किया या प्रणाली उपागम को राजनीति के क्षेत्र में इन्होंने महत्व दिया। अब प्रणाली उपागम क्या था ये आपको मैंने पहले ही बता दिया है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी प्रणाली उपागम की तो एक बार आप उसको भी देख लेना। अब प्रणाली उपागम के अंतर्गत यही सारी बातें हुई थी कि जो मतलब सिस्टम है उसमें क्या होगा, उसमें दो चीज़ें होंगी, एक होगा इनपुट, इनपुट को कहते हैं हिंदी में आगत, और एक होगा आउटपुट, आउटपुट मतलब होता है निर्गत, ठीक है। इनपुट और आउटपुट, इनपुट का मतलब था इनपुट के तहत जो भी समाज में क्रियाएं होती हैं, मांग वगैरह होती है, समाज में अलग-अलग वर्ग सरकार से मांगें करते हैं, तो वो इनपुट होता है, आगत होता है वो, और मांग को जब सरकार पूरा कर देती है तो वो होता है आउटपुट, ठीक है, वो होता है आउटपुट। और सरकार रिजल्ट में क्या निकालती है, नीतियाँ बनाती है, ये सारी चीज़ें आउटपुट होती हैं। तो ये आगत और ये हो गया निर्गत, आउटपुट मतलब होता है निर्गत, तो इसी को हिंदी में आगत और निर्गत कहते हैं। तो ये जो ऑलमंड है इन्होंने कहा कि जो डेविड ईस्टन है इनका जो आगत और निर्गत का ये जो मॉडल है राजनीतिक प्रणाली का, इसमें सिर्फ कार्यों के बारे में बातें की गई हैं, इन यहाँ पर कोई संरचना नहीं बताई है, स्ट्रक्चर कोई नहीं बताया। इसीलिए ऑलमंड ने संरचनात्मक क्रियात्मक विश्लेषण प्रस्तुत किया, उपागम प्रस्तुत किया। कहने का मतलब यह है, अब ऑलमंड ने क्या किया, कृत्यों के साथ, कार्यों के साथ ही स्ट्रक्चर को भी प्रस्तुत कर दिया। यहाँ बात को समझो, देखो यहाँ पे सेंस आता है कि एक यहाँ पर क्या सेंस आता है, यहाँ पे सेंस आता है कि कोई भी चीज़ बिना स्ट्रक्चर के हो ही नहीं सक-, सकती, बिना संरचना के हो ही नहीं सकती, ठीक है। जैसे कि बिना संरचना के हो ही नहीं सकती। यहाँ पे बात को समझिए, कहने का मतलब यहाँ पर आप एक, एक हाइपोथेटिकल दूसरा एग्जांपल देता हूँ जो कि यहाँ के लिए यूज़ नहीं होगा, लेकिन फिर भी समझने के लिए आप यहाँ पर समझ सकते हैं। देखिए, कोई भी मशीन है, कोई भी मशीन है वो अपना कार्य कब करेगी? जब वो मशीन तैयार होगी तो वो तभी तो कार्य कर सकती है। अगर वो मशीन बनी ही नहीं तो वो कार्य कैसे करेगी? अगर एक बिस्किट बनाने की मशीन है, एक बिस्किट बनाने का कोई सांचा है, तो वो सांचा पहले हमें चाहिए तभी तो बिस्किट बनेंगे। तो जब वो सांचा ही नहीं होगा तो बिस्किट कैसे बनेंगे? तो यहाँ पे ऑलमंड ने कहा कि जो सिस्टम अप्रोच था, जो प्रणाली उपागम था, उसमें कार्यों को तो बता दिया, लेकिन वो कार्य एक स्ट्रक्चर के कारण होते हैं और वो स्ट्रक्चर के कारण को बताया नहीं गया। स्ट्रक्चर का जो मतलब जो स्ट्रक्चर है वो नहीं बताया गया। तो कुल मिलाकर मैं बताऊं तो जो ऑलमंड है इन्होंने यही बातें प्रस्तुत की कि एक स्ट्रक्चर के अंतर्गत ही कार्य होते हैं, एक स्ट्रक्चर के अंतर्गत ही फंक्शन होता है। इसीलिए इन्होंने संरचनात्मक क्रियात्मक उपागम को राजनीति के क्षेत्र में प्रस्तुत किया। और फिर इन्होंने देखो सिंपल सा है, जो पहले प्रणाली उपागम के अंतर्गत जो मॉडल प्रस्तुत किया गया था वही इसमें प्रस्तुत किया गया है, बस थोड़ी सी बदलाव कर दी गई चीज़ें। अब संरचना भी सामने आ गई, स्ट्रक्चर को इन्होंने ज़्यादा इस वाले सिद्धांत में, इस वाले उपागम में महत्व दिया। अब यहाँ पे हम यहाँ पे मेन सारी बातें समझ रहे हैं, लेकिन उससे पहले यहाँ पे ध्यान दीजिए कि ऑलमंड ने चार प्रकार के आगत कार्य बताए। याद रखना, आगत मतलब होता है, आगत मतलब होता है इनपुट। इनपुट मतलब पता है, जैसे कि यार कंप्यूटर में हम कुछ लिख रहे हैं, कुछ टाइप कर रहे हैं, तो हम इनपुट दे रहे हैं। जैसे कि मैंने सर्च किया कि मान लीजिए मैं यूट्यूब पर सर्च कर रहा हूँ tricks for all student, तो tricks for all student में मैंने जो सर्च किया वो क्या है, वो इनपुट है, ठीक है। और फिर वो प्रोसेसिंग होगा, सब कुछ प्रोसेस होगा यूट्यूब के अंदर, और फिर आपको वीडियोस मिल जाएंगी, tricks for student का जो चैनल है वो मिल जाएगा। तो वो क्या हुआ, वो आउटपुट हुआ। तो ये इनपुट और ये आउटपुट होता है। तो चार प्रकार के आगत कार्य बताए हैं, चार प्रकार के आगत कार्य बताए हैं, इनपुट कार्य बताए हैं ऑलमंड ने, ठीक है, फंक्शंस बताए हैं। और तीन प्रकार के आउटपुट बताए हैं, तीन प्रकार के आउटपुट यानी कि निर्गत कार्य बताए हैं ऑलमंड ने। तो यहाँ तक आपको बातें समझ में आई। साथ में जो संरचना उससे जुड़ी हुई है ये सारी बातें प्रस्तुत की गई हैं ऑलमंड के द्वारा। अब यहाँ पर हम जो भी बातें समझेंगे सारी बातें आपको आगे समझ में आ जाएंगी, इसलिए यहाँ तक जितना समझ में आया उतना ठीक है। अभी आप यहाँ पर जितनी बातें हैं उन सभी को होल्ड पर रखें, सारी चीज़ें आगे समझ में आ जाएंगी आपको। अब यहाँ पर दोस्तों हम कम शब्दों में बहुत सारी बातों को समझेंगे। बहुत सारी का क्या मतलब है, पूरा का पूरा जो भी आपको पढ़ना है वो सारी बातें हम बहुत ही कम शब्दों में समझ लेंगे, इसलिए थोड़ा सा ज़्यादा यहाँ पर आप ध्यान देना। देखो, जो संरचनात्मक क्रियात्मक उपागम है या विश्लेषण है वो यहाँ पे पूरी तरह एक ड्रॉ के रूप में प्रस्तुत किया गया है। इससे हम काफ़ी अच्छे से सारी बातों को समझ सकते हैं। जैसा कि अभी आप भूल जाइए क्या चीज़ें कैसे हैं, सब कुछ भूल जाओ, सही है गलत माइंड में नहीं आना चाहिए। दिक्कत तब आ जाती है ना तो जब हम सोचने लगते हैं यार क्या है ये, अजीब लगता है ना जब कोई चीज़, तो हमें दिक्कत आ जाती है। लेकिन अभी आप सब कुछ सारी चीज़ें परे रखकर जो मैं बोल रहा हूँ बस उतना आप ध्यान से मतलब समझ लो, उसके बाद आप इस वीडियो को देखने के बाद तर्क वितर्क करना, ठीक है, तर्क वितर्क बाद में करना। अब यहाँ पे बात को समझो, सिंपल सा है। यहाँ पे आपको एक आगत दिखाई दे रहा है, ये आगत आपको प्रणाली उपागम में भी दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ पे ये आगत है और ये इनपुट है, तो नॉर्मली इसे आगत इनपुट मॉडल कह दिया जाता है कम शब्दों में, बहुत ही कम शब्दों में ऐसा कह दिया जाता है। अब ये आगत है, आगत में यहाँ पे कुछ कार्य हैं, आगत के अंतर्गत ये कार्य होते हैं और इन कार्यों के बाद आउटपुट आता है, कुछ रिजल्ट आता है सामने। मतलब ये कार्य हैं, कार्य करने के बाद कुछ रिजल्ट आया जिसे हम आउटपुट कहते हैं। तो ये सामान्य बातें थी, ये समझा दी आपको। अभी हमने आप बात की थी कि जो ऑलमंड हैं, जो गैब्रियल ऑलमंड हैं, इन्होंने चार प्रकार के कार्यों की बात की है और उनसे जुड़ी संरचनाओं की बात की है। अब ये क्या है, इसको हम एक एक करके डीपली समझेंगे, बहुत डीपली समझना है इसको, लेकिन मैं आपको कम शब्दों में भी काफ़ी बातें बता दूंगा। तो यहाँ पे ध्यान से समझिए। अगर यहाँ पे आपको ब्राइट मतलब क्वालिटी सही नहीं आ रही इसकी, तो प्लीज़ इस वाले पोर्शन की जो क्वालिटी है बढ़ा लें, वीडियो से, यूट्यूब से बढ़ा लें। तीन ऑप्शन होंगे, तीन डॉट के ऑप्शन होंगे कॉर्नर में। अब यहाँ पे देखिए जो चार प्रकार के कार्य हैं यहाँ पर देख सकते हैं। पहला कार्य है राजनीतिक समाजीकरण एवं भर्ती। अब ये क्या है, देखो राजनीतिक समाजीकरण एवं भर्ती का यहाँ पे सिंपल सा मतलब ये है कि सोशलाइजेशन होना। देखिए हमारा, हम परिवार वगैरह में, कॉलेज वगैरह में रहते हैं या हम स्कूल जाते हैं, हम मंदिर जाते हैं, हम अपने दोस्त वगैरह के साथ रहते हैं, तो हमारा क्या होता है, हमारा सोशलाइजेशन होता है। ठीक है, ये स्ट्रक्चर है, इस स्ट्रक्चर के हम अंदर हमारा एक कार्य होता है, वो है सोशलाइजेशन। तो ऑलमंड ने कहा कि नॉर्मली पहले जो व्यक्ति हैं राज उनका जब इस इस सिद्धांत के अंतर्गत उन्होंने चार जो कार्य बताया उसके अंतर्गत पहला कार्य बताया राजनीतिक समाजीकरण एवं भर्ती। तो राजनीतिक समाजीकरण एवं भर्ती का यहाँ पे मतलब बताया कि सोशलाइजेशन होना। सोशलाइजेशन का मतलब है कि जागरूक होते हैं हम सामान्य बातों के बारे में, राजनीति से संबंधित जो सामान्य बातें होती हैं उनका हमें ज्ञान होता है, या हम आते जाते हैं तो बाहरी दुनिया कैसी है, क्या चीज़ें समाज में कैसी हो रही हैं, इसके बारे में हमारी जानकारी विस्तृत होती है, बढ़ती है। एग्जाम्पल के लिए सबसे अच्छा आप कॉलेज वगैरह ले सकते हैं। हम कॉलेज वगैरह आते जाते हैं, दोस्तों के साथ बैठते हैं, तो कई सारे तरह की हम बातें करते हैं आपस में, और फिर कई तरह के नए विचार हमें पता चलते हैं, कई सारी नई जानकारी मिलती है, कई सारी हम डिबेट आपस में करते हैं। तो ये होता है सोशलाइजेशन। और इसीलिए हम कहते हैं ना कि बाहर निकलो, थोड़ा आओ जाओ, बाहर निकलो, तो यही वाली बात यहाँ पे आती है। तो पहला एक कार्य बताया सोशलाइजेशन। और सोशलाइजेशन या पॉलिटिकल सोशलाइजेशन ये कहाँ पर होता है, राजनीतिक समाजीकरण। तो इसका स्ट्रक्चर है परिवार, सबसे पहला परिवार है, फिर मित्र मंडली है, सेक्स, फिर शैक्षिक संस्थाएं हैं। तो यहीं पर हमारा सोशलाइजेशन समाजीकरण होता है। इसके बाद दूसरा कार्य इन्होंने बताया कि हित स्पष्टीकरण। हित स्पष्टीकरण कैसे होता है? देखो, जब हम काफ़ी ज़्यादा जागरूक हो जाते हैं तो अब हमारी मांगें भी बढ़ जाती हैं, अब हम मांग करना भी शुरू कर देते हैं, हमारे अंदर हिम्मत आ जाती है और हम डिमांड करते हैं, हम अपनी मांगों को पूरा करवाना चाहते हैं, लेकिन अकेले संभव नहीं है। हित स्पष्टीकरण की अगर हम बात करें, इंटरेस्ट आर्टिकुलेशन की अगर हम बात करें, तो इसका मतलब यही है कि हित स्पष्टीकरण के अंतर्गत हम समूह में इकट्ठे होते हैं और अपनी मांग को प्रस्तुत करते हैं। तो जो संरचना है वो है हित समूह। हित समूह के अंतर्गत हम इकट्ठे हुए और हित स्पष्टीकरण करते हैं। एग्जाम्पल के लिए यहाँ आप सबसे अच्छा Student का ले सकते हो कि अगर मैं एक Student हूँ तो मेरा कोई इंटरेस्ट है और आपका भी इंटरेस्ट सेम है, तो हम सभी इकट्ठे हो जाएंगे एक ग्रुप में और हम एक साथ मिलकर अपनी मांग को पूरा करवाने का प्रयास करेंगे। लेकिन अगर हमारी मांगें पूरी नहीं होती हैं, जो अपोजिशन है, जो पॉलिटिकल पार्टी है, उन्हें लगता है कि वो हमारे साथ आ जाएंगी तो सरकार पर दबाव भी बढ़ सकता है, और हम भी चाहते हैं कि पॉलिटिकल पार्टीज़ का हमारे हमें समर्थन मिले, तो आगे चलकर यही हित स्पष्टीकरण हित समूहन बन जाता है। अब इसमें कई सारे समूह आपस में मिल जाते हैं, जैसे कि बड़ा राजनीतिक दल मिल गया तो बड़ा स्ट्रक्चर क्या हुआ, राजनीतिक दल। तो हित स्पष्टीकरण के बाद हित समूहन आता है। अब सरकार पर दबाव ज़्यादा बढ़ता है और प्रबल रूप से हमारा जो इंटरेस्ट है, हमारा जो, हमारी जो मांग है उसकी डिमांड सरकार से की जाती है। इसके बाद चौथा कार्य है राजनीतिक संप्रेषण। अब हम पॉलिटिकल कम्युनिकेशन करते हैं, राजनीति से संबंधित जो विषय हैं हम उसकी जानकारी एक दूसरे से साझा करते हैं। किसके माध्यम से? जनसंपर्क के माध्यम, जो मास मीडिया के उपागम मतलब मास मीडिया के माध्यम है, मीडियम है, उससे हम एक दूसरे का राजनीतिक संप्रेषण करते हैं, पॉलिटिकल कम्युनिकेशन करते हैं। आज हम सोशल मीडिया का उदाहरण सबसे अच्छा इसमें ले सकते हैं। ट्विटर हो गया, फेसबुक हो गया, आराम से हम यहाँ पे देखते हैं, यूट्यूब हो गया, जिसके द्वारा हम पॉलिटिकल कम्युनिकेशन करते हैं। तो ये कार्य बताए थे। अभी आप सबको साइड रखिए, हम बस कार्यों की बात कर रहे हैं। तो हमने कार्य देख लिए। एक है राजनीतिक सामाजिकरण एवं भर्ती, दूसरा है हित स्पष्टीकरण, और तीसरा है हित समूहन, और चौथा है राजनीतिक संप्रेषण। ये चार प्रमुख कार्य हैं जो कि ऑलमंड ने बताए हैं, जो इनपुट, इनपुट के अंतर्गत यानी कि आगत कार्यों के अंतर्गत आते हैं। लेकिन ये कार्य कहाँ होते हैं? इन कार्यों का होने का एक जगह है, एक संरचना है। जैसे कि परिवार के अंतर्गत पहले हुआ ये कार्य, फिर समूह अलग-अलग बन गए, फिर राजनीतिक दल भी आ गया सामने, उसने बड़े तौर प्रबल रूप से मांग की सरकार से, और हमने राजनीतिक संप्रेषण किया, कम्युनिकेशन किया, बातचीत की, पॉलिटिकल जो जानकारी थी उसको साझा किया, तो वो हमने जनसंपर्क के माध्यम के थ्रू किया। तो यहाँ पे ये स्ट्रक्चर के अंतर्गत ये सारे कार्य आ जाते हैं। अब ये कार्य इनपुट हैं, क्योंकि ये कार्य इनपुट हैं, ये मांग की गई है, समाज में दबाव डाला गया है सरकार के ऊपर। अब उसी इसीलिए आगे ये प्रोसेसिंग होंगे, प्रोसेस चलेगा एक, और उस प्रोसेस के तहत फिर आगे जब ये सरकार के पास जाएंगे तो सरकार इस इन कार्यों के लिए कुछ करेगी, चाहे अच्छा करे बेकार करे मतलब नहीं, लेकिन सरकार कुछ तो करेगी ना। तो वो क्या करेगी, नियम बनाएगी, रूल बनाएगी। तो सरकार इन इनपुट कार्यों को के लिए या जो ये इनपुट आए सरकार के सामने या जो भी स्ट्रक्चर है, राजनीतिक व्यवस्था है, उसके सामने ये जो इनपुट आए, अब उसको, उसके लिए कुछ आउटपुट सामने आएंगे। जैसे कि तीन आउटपुट बताए हैं। पहला है नियम निर्माण, रूल मेकिंग। अब रूल्स बनाए जाएंगे। अब जैसे कि हमने डिमांड की सरकार से, कुछ भी डिमांड हो सकती है हमारी, हमारी डिमांड हो सकती है जैसे कि बच्चों की फ़ीस कम कर दी जाए या हॉस्पिटल्स वगैरह जो सरकारी हॉस्पिटल्स वगैरह हैं उनकी व्यवस्था और अच्छी की जाए या और भी बहुत सारे हॉस्पिटल्स स्थापित किए जाएं और जागरूक जागरूक किया जाए नागरिकों को, बहुत सारी डिमांड हो सकती है हमारी। तो उसके लिए सरकार नियम वगैरह बनाएगी, रूल्स वगैरह बनाएगी। तो ये आउटपुट हो गया एक। कौन बनाएगा? विधायिका बनाती है। स्ट्रक्चर भी बता रहे हैं यहाँ पे। ऑलमंड की सबसे अच्छी बात यही है कि ऑलमंड यहाँ पर स्ट्रक्चर बता देते हैं। पहले ऑलमंड बता देते हैं कि इस स्ट्रक्चर के तहत ही ये वाला कार्य हुआ, अगर विधायिका नहीं होती तो नियम कौन बनाता, कोई नहीं बनाता। ये ऑलमंड ने कहा। ऑलमंड ने कहा हर चीज़ एक स्ट्रक्चर में होती है, ये बात आप ज़्यादा ध्यान रखना। तो एक आउटपुट बताया, नियम बनाया जाता है, ठीक है। दूसरा आउटपुट है यहाँ पर कि नियम अनुप्रयोग, अनुप्रयोग मतलब एप्लीकेशन, मतलब अब उसको लागू भी किया जाएगा। अब विधायिका ने तो बना दिया नियम, सांसदों ने कानून बना दिया, लेकिन का जो कार्यपालिका के अंतर्गत जो कर्मचारी हैं, जो लीडर्स हैं, वो क्या करेंगे, उनको लागू करेंगे। ज़मीनी स्तर पर उसको लागू किया जाएगा, इम्प्लीमेंट किया जाएगा उसको। तो आउटपुट है दूसरा लागू किया जाता है जो कार्यपालिका करती है। इसके अलावा नियम अधिनिर्णयन, रूल्स एडजस्ट एजुडिकेशन, जिसको न्यायपालिका के द्वारा किया जाता है। अगर रूल्स वगैरह में कहीं कोई दिक्कत आ जाए, कोई मिस्टेक हो जाए, कोई कॉन्फ्लिक्ट पैदा हो, संघर्ष हो किसी बात को लेकर, तो न्यायपालिका उसको सॉल्व करेगी। न्यायपालिका अपने अकॉर्डिंग भी कुछ सलाह वगैरह दे सकती है, उसकी, उसका निरीक्षण कर सकती है। तो ये आउटपुट तीन हमने आपको बता दी। तो ये सारी चीज़ें थी, ये हो गया आपका निर्गत, ठीक है। और यही यहाँ पे पूरा ख़त्म आपका जो ये संरचनात्मक क्रियात्मक मॉडल है, ये पूरी तरह ख़त्म हो गया। ये सिंपल सा है समाज में। अब एक बार मैं इसकी समरी आपको दे देता हूँ, आपको सारी बातें समझ में आ जाएंगी। देखो समाज में हम देखते हैं सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक पर्यावरण हमारे चारों तरफ है, ठीक है। समाज है, समाज के अंतर्गत संरचनात्मक क्रियात्मक मॉडल की अगर मैं बात करूं ऑलमंड के अकॉर्डिंग, तो ये चार कार्य प्रमुख रूप से होते हैं और ये चार कार्य स्ट्रक्चर के अंदर होते हैं। एक संस्था है, मतलब एक संरचना है जिसके तहत ये सारे कार्य होते हैं, और फिर राजनीतिक व्यवस्था के तहत ये इनके आउटपुट रिजल्ट सामने आता है। कृत्य ये हैं और ये संरचनाएं हैं आउटपुट की। जैसे विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका के द्वारा कुछ डिसीजन लिए जाते हैं, कुछ कार्य किए जाते हैं आउटपुट के तौर पर। तो ये था संरचनात्मक क्रियात्मक मॉडल। I hope यहाँ पे सारी बातें आपको क्लियर हो गई होंगी। कम शब्दों में हमने पढ़ा है यहाँ पर, अगर आप पढ़ेंगे ना तो आपको अलग-अलग तरीके से आपको पढ़ाया जाएगा। पहले कार्य बताए जाएंगे, साथ में संस्था बताई जाएगी, ये ठीक है। इसके बाद अलग से फिर आपको आउटपुट बताया जाएगा, अलग से फिर आपको संरचना बताई जाएगी आउटपुट की। तो यह सारी चीज़ें और मतलब और लंबी की जा सकती हैं, लेकिन उतना करना सही नहीं होगा। आपको समझाना है मेन मेन पॉइंट यहाँ पर, और I hope यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा।
और प्रणाली मॉडल का एक बार रिमाइंड करो तो प्रणाली मॉडल में कार्य होते थे लेकिन वहाँ पे संरचना नहीं थी, वहाँ पे फिर आउटपुट भी था लेकिन संरचना नहीं थी। तो यहाँ पे संरचना को ऐड किया गया है। हालांकि इसकी भी आलोचना की जाती है, ऐसा नहीं है कि ये आलोचना नहीं होती इस उपागम की, हर उपागम की कुछ ना कुछ आलोचना है, इसकी भी आलोचना की जाती है। जैसे कि आलोचना की जाती है कि ये थोड़ा सा यूरोप से जुड़ा हुआ ज़्यादा है, ये यूरोपीय विचारों पर ज़्यादा आधारित है, या कई दूसरे तरीके हैं जिसके आधार पर इसकी भी आलोचना की जाती है। तो यहाँ तक दोस्तों आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा, नहीं भी आया एक बार कोशिश कीजिए वीडियो को दोबारा देख लें, थोड़ा सा टफ होता है, थ्योरी ना हमेशा टफ ही होती है, तो ये थ्योरेटिकल वे में आपको ये सिलेबस आपको दिया गया है, तो थ्योरेटिकल पार्ट्स थोड़ा हार्ड होता है और एमए वगैरह एमए वगैरह तक के लेवल की ये चीज़ें हैं। तो उम्मीद करता हूँ सारी बातें आपको समझ में आ रही हैं। यहाँ पर एक बात बताना भूल गया, बहुत लोगों के मन में डाउट आ रहा होगा कि हम इस पर आंसर लिखेंगे कैसे। तो स्टार्टिंग में मैंने आपको जो कुछ पढ़ाया रिटर्न में वो आप लिख सकते हैं अच्छे से, कोई दिक्कत नहीं है। अब आगे इस वाले स्ट्रक्चर को कैसे लिखेंगे, आप ड्राइंग तो बना के नहीं आएंगे ना, बना देंगे तो वैसे बहुत अच्छी बात है, ऐसा नहीं कि कुछ बेकार हो जाएगा, बना देंगे तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन हाँ कैसे लिखेंगे तो मैं एक बार ये बता देता हूँ। देखो आपको ऐसे लिखना है कि ऑलमंड ने चार कार्य बताए हैं तो चार कार्य आप ये सारे लिख दोगे, और ये चार कार्य किन संरचनाओं में होते हैं तो इसे आप वर्ड्स में लिख सकते हो। जरूरी नहीं कि आप ये डायग्राम बनाओ, डायग्राम बना सकते हो, बहुत अच्छी बात है अगर याद रहे तो। लेकिन यहाँ पे आप देखिए अगर आप लिखना चाह रहे हैं तो ऐसे लिखेंगे, पहले ये जो चार कार्य हैं साथ में उनकी जो संरचनाएं हैं ये आप वर्ड्स में बना बना कर लिख सकते हैं, ठीक जाएगा। इसके बाद फिर आप बना कर लिखेंगे कि इन, फिर आउटपुट के तहत तीन, तीन ये निर्गत कार्य बताए गए हैं, तीन निर्गत कार्य बताए गए हैं, तो ये आप बता देंगे, और कौन सी संरचना निर्गत कार्यों को करती है ये आप बताएंगे। तो ऐसे आप बना बनाकर अच्छे से लिख सकते हैं। I hope यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और comment करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.